इसरों ने शुकरवार सुबह 9 बच कर 28 मिनिट पर PSLV C40 के जरिये एक साथ 31 उपगरह को लॉंच किया जिसमें 6 देशों के 28 सेटलाइट के साथ ही 3 भारती हत्यार भी अंतरिक्ष में भेजे गए हैं जी हां सही सुना आपने भारत ने सेटलाइट के नाम पर ऐसा हत्यार भेजा जिससे पाकस्तान के हुक्मरानों की सांसे अटक गई है वैसे ये है तो 100 किलोग्राम का माइक्रो और 10 किलोग्राम का नैनो उपगरह लेकिन इससे जो काम होगा वो भारतीय फॉज के लिए किसी घातक हत्यार से कम काम नहीं आएगा हम आपको बताते हैं उपग्रह रूपी इस भारतिय हत्यार की खासियत जिसके कारण पाकिस्तान के अभी से ही पसीने छूटने लगे हैं क्या है काटोसेट 2 सीरीज की खासियत? काटोसेट 2 सीरीज का उपग्रह पूरी तरह से स्वदेशी भारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा विक्सित एक उच्च गुनवत्ता वाला सैटलाइट है इसे हाई रेजोलीशन, शहरी नियोजन, बुनियादी धांचे के विकास और उप्योगिता की योजना और यातायात प्रबंधन में इस्तेमाल के लिए इमेजरी एकठा करने के लिए बनाया गया है ये तो हुए हाथी के दिखाने वाले दांत, लेकिन पाकिस्तान की परिशानी की वज़ा है हाथी के खाने वाले दांत यानि कि इस उप्ग्रह की वो खासियत जिसके बाद अगर बॉडर पर एक पत्ता भी खड़केगा तो भारतिय फॉज को उसकी एक दम सटीक जानकारी मिल जाएगी काटो सेट में दो उपकरण लगे हैं एक पेट्रोग्राफिक कैमरा पैन और दूसरा हाई रेजोलूशन मल्टी स्पेक्ट्रल रेडियो मीटर अब ये है क्या बला इसे भी समझे पेट्रोग्राफिक कैमरा 65 सेंटीमीटर यानि करीब 26 इंच के रेजोलूशन पर दिखाई देने वाली और नस्दीक से इंफ्रा रेड स्पेक्ट्रम के चुने हुए भाग में पेट्रोग्राफिक मतलब ब्लाक एंड वाइट तस्वीरें लेने में सक्षम है यानि सीधे कहें तो ये कैमरा किसी आदमी को आसानी से पहचान सकता है और उसके पास मौजूद हत्यार क भी जनकारी देने में सक्षम होगा वहीं हाई रेजोलूशन मल्टी स्पेक्ट्रल रेडियो मीटर चार मीटर चैनल रेडियो मीटर पूरे विजिबल स्पेक्ट्रम यानि पूरी तरह से रंगीन फोटो के साथ क्लोज इंफ्रा रेड स्पेक्ट्रम का हिस्ता भी है जो कि दो मीटर के रेजोलूशन पर बेहद समवेदन शीलता से काम करता है सीधे शब्दों में कहें तो अगर भारत इस सेटलाइट का इस्तेमाल सामाजिक कामों के साथ फौजी काम के लिए करता है तो भारत ये फौज को वो हथियार मिल जाएगा जिससे फौज की जानकारी के बिना किसी का पत्ता भी खडखाना सीमा पर मुश्किल होगा और पाकिस्तान शायद इसी बात से खौक खा रहा है कि जल्द ही भारत उसकी सीमा में घुस कर कोई और सर्जिकल स्ट्राइक ना कर दे इंडिया निउस वाइरल की रिपोर्ट